नमस्कार दोस्तों, Hariyam Study में आपका स्वागत है। आज हम लोग Zero level math का उनचालीसवां भाग देखेंगे। क्वेश्चन नंबर एक देखते हैं। एक खंभे का एक बटा तीन भाग कीचड़ में, दो बटा पाँच भाग पानी में तथा दस मीटर पानी के ऊपर है, तो खंभे की कुल लंबाई बताएँ। ठीक है, देखिए एक खंभा है, एक खंभा है। देखिए क्वेश्चन क्या कर रहा है, कहता है एक बटा तीन भाग कीचड़ में, एक बटा तीन भाग यानी यह कीचड़ में ये खंभा है। ठीक है, और क्वेश्चन कह रहा है दो बटा पाँच भाग पानी में, यानी दो बटा पाँच भाग ये पानी में है ये खंभा। ठीक है, और कहता है दस मीटर पानी के ऊपर, यहाँ तक देखिए पानी है और यहाँ पानी के नीचे यहाँ कीचड़ है, तो एक बटा तीन भाग कीचड़ में है और दो बटा पाँच भाग पानी में, और पानी के ऊपर दस मीटर, यानी कुल खंभे की लंबाई क्या हो जाएगा, यानी इसको, इसको और इसको, ये तीनों को अगर जोड़ दें, यानी इसमें इसको जोड़ देंगे और इसमें टोटल जोड़ देंगे तो खंभे की कुल लंबाई निकल जाएगा। मान लेते हैं खंभे की कुल लंबाई x है, तो ये तीनों जोड़ेंगे तो किसके बराबर हो जाएगा, यानी x के बराबर हो जाएगा। ठीक है, चलिए लिखते हैं। माना खंभे की कुल लंबाई, कुल लंबाई x metre. ठीक है, मान लिए खंभे की लंबाई कितना है, देखिए खंभे की लंबाई x metre. प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार, प्रश्न के अनुसार, प्रश्न क्या कर रहा है, यानी खंभे का एक बटा तीन भाग कीचड़ में, यानी किसका, x का। खंभे की लंबाई कितना माने, x, यानी x का का मतलब गुना, यानी x का एक बटा तीन प्लस x का दो बटा पाँच भाग पानी में प्लस दस, यानी ये कीचड़ में एक बटा तीन भाग, दो बटा पाँच भाग पानी में और दस मीटर पानी के ऊपर में। तो टोटल अगर जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा एक्स, यानी कुल लंबाई एक्स, ठीक है। चलिए यह इसको हम लिख सकते हैं एक्स बट्टा तीन, दो गुना एक्स यानी टू एक्स बट्टा पाँच प्लस दस बराबर एक्स। अब देखिए यहाँ एक्स बट्टा तीन, टू एक्स बट्टा पाँच प्लस दस, तो देखिए किसी भी संख्या के नीचे हम एक लिख सकते हैं क्योंकि एक से भाग देंगे तो वही संख्या प्राप्त होगा। जैसे पाँच बट्टा एक, अगर एक से हम पाँच को भाग देंगे तो भागफल पाँच ही प्राप्त होगा, यानी वही वही संख्या प्राप्त हो जाएगा। तब इसका लॉस निकालेंगे, तीन पाँच और एक का लॉस होगा पंद्रह, ठीक है। तो तीन से अगर भाग देंगे पंद्रह को तो भागफल कितना आएगा पाँच, तो एक्स को पाँच से गुना करेंगे और पाँच से अगर पंद्रह को भाग देंगे यानी लॉस कितना निकला पंद्रह, पाँच से अगर पंद्रह को भाग देंगे तो भागफल तीन, यानी ऊपर वाला अंश को किससे गुना करेंगे तीन से, और एक से पंद्रह को भाग देंगे तो भागफल कितना आएगा, देखिए एक से अगर पंद्रह को भाग देंगे तो भागफल पंद्रह आएगा, यानी ऊपर वाला को किससे गुना करेंगे पंद्रह से, बट्टा कितना हो जाएगा पंद्रह, इसका लॉस कितना आया पंद्रह, ठीक है। तो देखिए यहाँ हो जाएगा कितना फाइव एक्स, देखिए पाँच गुना एक्स तो क्या होगा फाइव एक्स, तीन दूनी छः एक्स प्लस डेढ़ सौ बट्टा पंद्रह, ठीक है। फाइव एक्स या सिक्स एक्स प्लस डेढ़ सौ बट्टा पंद्रह बराबर एक्स, ठीक है। ये अब क्या करेंगे इसको जोड़ देंगे और ये कोना कोनी गुना हो जाएगा। देखिए इसको जोड़ेंगे, इसको कोना कोनी गुना कर देंगे, देखिए इस तरह गुना हो जाएगा। एक्स के नीचे अगर हम यहाँ एक लिख दें इस तरह देखिए ऐसे गुना होता है, ऐसे गुना होता है, तो यहाँ कितना होगा छः और पाँच ग्यारह एक्स प्लस डेढ़ सौ, ये गुना हो गया, तिरछी गुना हो जाएगा तो कितना हो जाएगा पंद्रह एक्स, ठीक है। अब देखिए इसको उस पर कर देते हैं, ये डेढ़ सौ को रहने देंगे और इसको उस पर करेंगे तो यहाँ प्लस है तो इधर जाएगा तो क्या हो जाएगा माइनस, अगर माइनस रहता तो इधर लाते हैं प्लस, या पंद्रह एक्स में ग्यारह एक्स घटाएंगे कितना हो गया चार एक्स, ठीक है।
देखिए अब हम यहाँ लिख सकते हैं फोर एक्स बराबर डेढ़ सौ। देखिए अगर x बराबर दस तो दस बराबर x, दोनों बात एक ही है, ठीक है। तो उसी तरह हम इसको इस पर करके लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए x बराबर डेढ़ सौ बट्टा चार, अब इसको भाग देंगे तो पचहत्तर दूनी कट जाएगा डेढ़ सौ और दो दूनी चार, यानी पचहत्तर बट्टा दो। इसको भाग देंगे तो कितना हो जाएगा, देखिए दो से अगर पचहत्तर को भाग देंगे तो दो तीन छः, पाँच दो सते चौदह, एक से, यानी सैंतीस पूर्णांक एक बट्टा दो हो जाएगा। देखिए भागफल पूर्णांक में लिखा था एक ऊपर और दो नीचे चला आएगा, यानी कि सैंतीस पूर्णांक एक बट्टा दो मीटर, ये निकल गया क्या x, इसलिए x बराबर इतना हो गया। तो हम यहाँ लिख सकते हैं अतः खंभे की कुल लंबाई क्या माने x metre, तो x कितना निकल गया सैंतीस पूर्णांक एक बट्टा दो मीटर, ये हो गया आंसर। ठीक है, खंभे की कुल लंबाई, अतः खंभे की कुल लंबाई सैंतीस पूर्णांक एक बटा दो मीटर। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। यदि x बटा y बराबर चार बटा तीन हो तो तीन x plus two Y, तीन x minus two Y का मान निकालें। देखिए x बटा y बराबर दिया हुआ है चार बटा तीन, तो देखिए पहले x का मान यहाँ निकालेंगे। देखिए इसको तिरछी गुना करेंगे इस तरह, देखिए तो क्या हो जाएगा थ्री एक्स बराबर फोर वाई। ठीक है, इस तरह गुना होगा इस तरह, तो x बराबर फोर वाई बटा थ्री निकल गया। अब इसका मान यहाँ रख देंगे three x plus two y बट्टा three x minus two y.
देखिए थ्री एक्स, तो तीन तीन एक्स है तो तीन को यहाँ एक्स का वैल्यू यहाँ कितना निकला, फोर वाई बट्टा तीन प्लस टू वाई बट्टा यहाँ थ्री है, थ्री लिखें। अब एक्स के जगह क्या लिखेंगे, एक्स का वैल्यू जो निकला फोर वाई बट्टा तीन यानी चार वाई बट्टा तीन प्लस, सॉरी यहाँ माइनस है तो यहाँ माइनस देंगे, यहाँ टू वाई तो टू वाई। अब देखिए यहाँ तीन तीन कट गया, थ्री थ्री कट गया, इसमें भी थ्री थ्री कट गया, तो यहाँ क्या बचा, यानी four y plus two y बट्टा यहाँ four y minus two y. अब देखिए चार और दो कितना हो गया, छः वाई, और चार में दो घटाएंगे तो दो वाई। अब इसको काट देंगे, देखिए वाई वाई कट गया, दो तीन छः कट गया, यानी आंसर इसका कितना आ गया, इसका आंसर आ गया तीन। ठीक है, इसका आंसर तीन आ गया। अब देखिए यहाँ कुछ स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाते हैं कि दो तीन छः अगर भाग देंगे तो थ्री वाई होना चाहिए, और इसको भाग देंगे तो देखिए दो वाई से अगर हम छः वाई को भाग देंगे तो दो तीया क्या हो रहा है, छः वाई, तो भागफल कितना आ रहा है, तीन ही आएगा। अगर इसको गुना करेंगे, अगर वाई लिख देंगे तो तीन दूनी छः वाई स्क्वायर हो जाएगा, इसलिए यहाँ थ्री वाई नहीं होगा, थ्री होगा। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। देखिए यहाँ या का निशान या यहाँ या लिखें या इम्प्लाइज का इस तरह चिन्ह लगा दें, दोनों का वैल्यू एक ही होता है। ठीक है, उससे कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। चौंसठ पर यहाँ पावर टू है स्क्वायर, छत्तीस पर स्क्वायर बराबर बीस जेड। देखिए एक सूत्र होता है A square minus B square बराबर होता है A plus B into A minus B. ठीक है, ये सूत्र हमारे चैनल में एक वीडियो है उसमें बना दिए हैं, प्रूव कर दिए हैं, आप देख सकते हैं। देखिए तो क्या हो जाएगा, ए प्लस बी, ये ए है ये बी है, तो क्या लिखेंगे यानी चौंसठ प्लस छत्तीस, ए प्लस बी, इसको ए माने इसको B, bracket A minus B, यानी इसमें चौंसठ माइनस क्या करेंगे छत्तीस, देखिए ए प्लस बी और ए माइनस बी बराबर बीस जेड, ठीक है। अब देखिए इसको जोड़ेंगे छत्तीस और चौंसठ को तो हो जाएगा एक सौ, इसमें इसको घटाएंगे चौदह में छः आठ पाँच में तीन घटाएंगे दो, अट्ठाईस बराबर बीस जेड, ठीक है। अब देखिए इसको इस पर करके हम लिख सकते हैं बीस जेड बराबर एक सौ गुना अट्ठाईस, इसको इस पर लिखें इसको इस पर लिखें, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। यहाँ या का चिन्ह लगाए या या लिखें या इम्प्लाइज का इस तरह चिन्ह लगाएं, उससे कोई दिक्कत नहीं है। अब देखिए अब यहाँ जेड लिखें गुना अट्ठाईस, अब ये बीस नीचे आ गया, देखो यहाँ गुना में रहता है तो बट्टा में आया था। अब इसको काट देंगे, एक जीरो एक जीरो, दो पंचे दस, अट्ठाईस पंचे एक सौ चालीस, ठीक है। इसलिए जेड कितना निकल गया एक सौ चालीस। क्वेश्चन तो यही कह रहा है कि इतना है तो जेड का मान निकालें, तो जेड का मान निकल गया, यानी ये आंसर आ गया आपका एक सौ चालीस, ठीक है। वीडियो यहाँ अंत करते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।